मेरे प्यारे शिश्यो आप सभी का USOI कलासे सहित्य गंगा में हादिक स्वागत है आज हम लोग कच्छा बारा की कच्छा बारा कलास की हिंदी काबे खंड में पहला अध्याय दिये गए पहले अध्याय प्रेम माधुरी जो भारतन्दु हरिश्चंद की काबे है उस काबे की कुछ पंक्तियां कच्छा बारा में जो है दी गई है और पहला ही अध्याय है और पहले अध्याय का जिक्र हम लोग आज करेंगे ब्याख्या प्रसंग ब्याख्या चंद अलंकार का बेगूर दोस्ट तो इन सब चीजों पर हम आज यह वीडियो आप लोगों को दे रहे हैं यदि वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा और सेयर भी करिएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास यह वीडियो पहुंच सके और इसका लाव जो है ज्यादा से ज्यादा विडियो उठा सके जो लोग हमारे चैनल पर नए होंगे वे लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे जिससे आने वाली वीडियो का जो है नोटिफिकेशन उनको मिलता रहे यह हमारी जो है पहली कलास होने वाली है काव्णे खंड पर और शुरुवात कछा 12 से कीज़े कछा 12 से ही आराम्ब होता है कछा 11, कछा 9, 10 सभी कलास की वीडियो आप लोगों मिलेगी लेकिन हमारी पहली क्लास जो है कच्छा 12 से स्टार्ट हो रही है और पहला ध्याय है भारतेंदू हरिस्चंद का प्रेम माधुरी तो पहले आईए हम लोग जीवन परचा देख लेते हैं भारतेंदू हरिस्चंद का जिन्होंने प्रेम मादुरी को लिखा रहे हैं, रचना किया है तो प्रेम मादुरी के रचेता भारतेंदू हरिश्चंद है ये आधुनिक यूग के प्रवर्तक भी कहे जाते हैं इनका जन्म 1850 इसबी में बनारस कासी की परसिद सेठ अमी चंद के वन्सज में हुआ था इनके पिता का नाम गोपाल चंद था भारतेंदू जी के पिता का नाम गोपाल चंद था जो गिर्धर दास के नाम से कविता लिखा करते थी घरेलू पर सितियां एवन समस्याओं के कारण भारतेंदू जी की सिच्छा बेवस्थित रूप से नहीं चल पाई और उन्होंने घर पे ही स्वयम से इसको या स्वय अध्याय कह सकते हैं द्वारा हिंदी, संस्क्रीट, अंग्रेजी, बांगला, मराठी, आधि भासाओं के सिच्छा ली इन्होंने कविताय लिखने के साथ साथ कभी वचन सुधा नामक पत्रिका का भी प्रकासन किया फिर बाद में हरिश्चन मैगजेन नाम से पत्रिका निकाली जिसका बाद में नाम बदला गया आठवे संसकरण में, आठवे अंक में कह सकते हैं आठवे अंक में हरिश्चन मैगजेन का नाम हरिश्चन चंद्रिका रग दिया गया एक और उन्होंने पत्रिका निकाली थी, महिलाओं के उस सिच्छा से संबंदित था वो पत्रिका, बाला बोधनी नाम से ये सहित्य के छेत्र में कभी भी थे, नाटक कार भी थे, इतिहास कार भी थे, समालोचक भी थे, पत्र संपादक, आदी बहुत कुछ थे तो समाज योंग राजनेती के छेत्र में एक राष्ट नेता योंग सच्छे पत्रदर्शक के रूप में ये जाने जाते थे जब राजा सीव परसाद को अपनी चाटुकारिता के बदले बिदेशी सरकार द्वारा सितारे हिंद की पदवी दी गई तो देश के सूपरसिध बिद्वजनों ने इन्हें भारतेंदू जी जो है चैरोग से ग्रस्थ हो गए और चैरोग से ग्रस्थ होने के कारण इनकी मृत्त्य जो है अल पायों में 1885 इसमी में हो जाती है और भारत का यह इन्दू अस्थ हो जाता है गदकार के रूप में भारतिन्दुजी को हिंदी गद का जनक माना जाता है इन्होंने साहित्य को सरवांग रूप पुड बनाया काबे की छेत्र में इनकी कृतियों को इनकी यूग का दरपड माना जाता है इनकी कुछ कृतियां देखें तो प्रेम माधुरी है, प्रेम तरंग है, प्रेम सरोवर है, प्रेम मलिका है, प्रेम प्रलाप है, तनमय लीला है, दान लीला है, बिजय बिजयनी है, बिजय पताका है, आधी है इनकी काबी तो इतना आपको काफी है, तो अभी हमने आपको जिवन परचे बताया, अब कुछ रचना है, यह आपको लिखना होता है, ठीक है, लेखक परचे आता है, और लेखक का परचे देना, कुछ रचनाओं का नाम आपको लिखना पड़ेगा, कृतिया लिखना पड़ेगा, अन्य बहुत अच्छा नाटक है, सत्य हरिश्चंद है, भारत दूर दसा है, अंधिर नगरी भी इनका है, नील देवी है, तो ये कुछ नाटक हो गए, इनका उपन्यास पुड़ प्रकास और चंद परभा है, तो इतना ये आप जानिए, कि मतलब इनका जो काविश संग्रह है, प्रेम मादुरी, प्रेम तरंग, प्रेम सरोवर, प्रेम मालिका, प्रेम परलाप, बिजय बिजय नी, बिजय पता का, इतना लिख देंगे तो काफी है, एक दू नाटक भी लिख लिजिएगा, अंधिर हैं, इनके कुछ जिवन पर्चा, भार्तेन दू हरिश्यंद का, भार्तेन दू हरिश्यंद 1850, इनका जन्म, आप लोग याद रखेंगे, कि 1850 में इनका जन्म हुआ, और मृत्यव 1850 से इसमी, तो कुछ चीज़े इंपोर्टेन्स हिज़े से माता का नाम, जन्म स्थान बन तो ये कुछ कलियर होना चाहिए और कुछ रचना आए ठीके ये चीज़े सौही होनी चाहिए प्रफेक्ट तब ही आपको नमबर मिल सकता है जिवन पर्चे पर तो आज हम जिवन पर्चे तो जिवन पर्चे मेन उद्दे से नहीं है ये तो ऐसे आपकों को बता दिया गया मेन उद्दे से है प्रेम माधुरी सिर्शक से जो हमारा काब्बे है उस काब्बे को तो आएए अब हम उस कावे पर चलते हैं यह हमारा कावे है कावे को पढ़ने से पहले इसके बारे में कुछ जान लेते हैं ठीक है हाँ तब कावे पढ़ते हैं देखिए जब आपको देगा प्रश्न आएगा कि संदर्व सइथ ब्याख्या करिए तो संदर्व में आप क्या लिखेंगे संदर्व कैसे लिखेंगे आप लोग का जब कावे जाची जाती है तो हम बहुत देखें कि आप लोग साइसे संदर्व नहीं लिख पाते हैं ठीक है संदर्व में कुछ मियन चीज़ होना चाहिए जो लेखक का नाम है और सिरसक का नाम यह दो ही तो है संदर्व में लेखक का नाम यानि कभी का नाम या लेखक का नाम और उसके सिरसक का नाम यह दोनों बिलकुल सही होने चाहिए और इन्वर्टेट कामयामे होने चाहिए ठीक है अगर यह दोनों सही है तो आपका संदर्प सही है लिखेंगे कैसे संदर्प तो ऐसे लिखेंगे कि प्रस्तुत पद्दांस हमारी हिंदी पाठे पुस्तक में संकलित भारतेंदु हरिश्चंद द्वारा रचित प्रेम माधुरी सिर्षक कविता से उद्रित है फिर से बोल रहा हूँ त्यान से नोट कर लिजिए इसको प्रस्तुत पद्दांस हमारी हिंदी पाठे पुस्तक में संकलित भारतेंदु हरिश्चंद द्वारा रचित प्रेम माधुरी सिर्षक कविता से उद्रित है ठीक है प्रसंग में क्या लिखेंगे पहले पद के लिए प्रसंग क्या लिखेंगे देखिए संदर्ब तो सभी के लिए एक ही होगा ठीक है एक चिप्टर में एक ही संदर्ब है प्रसंग बदलते हैं पद के अनुसार चलेंगे ठीक है तो प्रसंग, दूसरी एडिंग आप बना लेंगे प्रसंग, प्रसंग में क्या लिखेंगे? कि प्रस्तुत सवया ये सवया छंद में है प्रस्तुत सवया में ब्रज बाला प्रेंग मार्ग पर प्रेंग मार्ग पर चलने से होने वाली जो नेंदा है और उससे उत्पन जो काष्ट है उन्हें कष्टों का वो वड़न कर रही है प्रस्तुत सवया में बरज की एक बाला है बरज बाला मतलब जहां से करिशण चले गए बरज के छेतर से मत्वुरा चले गए न तो बरज की जो गोपियां है वो उदास होने लगी बिरह उनको होने लगा, बिरह सताने लगा ठीक है, तो उसी का वो जिक्र किया है तो ऐसे लिखेंगे कि प्रस्तुत सवया में बरज बाला प्रेम मार्ग पर चलने से होने वाली निंदा एवं कश्टो का वड़न कर रही है कौन कर रही है? बरज बाला तो देखिए, अब इसकी थोड़ा सा इस्टोरी समझ लेते हैं उसके बाद जो है, हम इस कावे की पद को पढ़ते हैं उसकी ब्याख्या करते हैं तो पहले से थोड़ा सा परचे करा देते हैं ताकि उसको समझने में आपको असान हो जाएगा समझ लेजिए देखिए एक बरज की जो है नाइका है ठीक है वो अपनी सक्षी से कुछ कह रही है कुछ क्या कह रही है कुछ यही कह रही है कि उसको जो है प्रेम हो गया है और प्रेमी जो है बिछड गया है यानि कृष्ण और कोई गोपी होगी तो कृष्ण वहां से चले ग सखी से बताती है कि अप्रियम का जो मार्ग है यह बड़ा कठीन हैDe कि बड़ा कठीन है मेरे अब हम और यहा जीवन के कठू यताहार्त की तरह है बिलकुल कठोर कष्टकार है कष्ट देने वाला है वहां अपनी सखी से अपनी स्थिति का वर्ण करते हुए यह सब क्या कर रही है कह रही है कि इसको यह जो यह जो दुख है न यह जो स्टोरी है यह कहानी है इसको केसी के सामने कह भी नहीं सकते कहने में अपनी ही बर्णामी होगी उसको चुप चाप सह जाती है तो जो नायका है अपने प्रेमी से बिछड़ गई है ठीक है अब ऐसे भी समय वहां तो ब्रज हो गया अब एक नायक और नायका तो नायका चला जाता है और नायका उसके बिरह में है और बिरह में है तो वो सक्षी से कुछ कहती है अपने बिरह की बात ठीक है या ब्रज की कोई गोपी है वो अपनी सक्षी से कहती है कृष्ण के चले जाने के बात या राधा कोई समझ लीजिए ठीक है राधा ब्रज की ही थी तो राधा अपनी सक्षी से कहती है क्या कहती है अब इसको देखिए और उपाई सभे बिर्था है अब आवरे हैं ब्रजी के सिगरे मोहिनाहक पूछति काउन बिथा है मोहिनाहक पूछति काउन बिथा है फिर से पत को देख लीजिए कि मारग प्रेम को समुझे हर चंद यथा रति होत यथा है लाभ कच्छून पुकारन में बदनाम ही होन की सारी कथा है जानत है जी अमेर भली बिधी और उपाई सभे बिथा है बावर है ब्रजी के सिगरे मोहिनाहक पूछति काउन बिथा है देखे इसमें कुछ सब्द है ठीके इसमें कुछ सब्द है उनके अर्थ देख लेते हैं तो यहां पर आप देखेंगे को जो को सब्दाया है को मतलब काउन है को का अर्थ काउन से है ठीके या थारत मतलब या थार्थ से है वास्तविक्ता से है और जीय मतलब हिर्दय से है ठीक है? जीय या जीय हिर्दय और क्या है? तो एक बिर्था सब्द आया है बिर्था मतलब ब्यार्थ बिर्था मतलब ब्यार्थ और सिगरे सब्द का अर्थ है सब सिगरे मतलब सब्द बिर्था मतलब होता है ब्याथा दुख कष्ट पिडा ठीक है अब इसके अर्थ पर आते हैं तो संदर्भ हमने इसका बता दिया है प्रसंग भी बता दिया ठीक है कि नाइका जो है अपने प्रेम मार्ग पर होने वाले दुख कष्ट इन सब का जो है वड़न कर रही है ठीक है उसको जो निंदा मिल रही है उसको जो अपमान मिल रहा है उसको जो कष्ट जिनने को मिल रहा है उनका ही वड़न कर रही है अपने सखी से कैसे कर रही है कि मारग प्रेमक को समुझे हरी चंद यथा रती होते यथा है कहती है कि है सखी यह प्रेम वाला जो मारग है यह प्रेम का जो मारग है इसक इसको कौँ समझ सकता है यानि यथार्थ की طरح है जैसे यथार्थ कडवा होता है गढ़वे यथार्थ की तरह है यथार्थ की तरह कठोर और कष्टकर है वहाँ अपनी सखी से अपनी स्थिती का वड़न करते हुए कहती है कि हे सखी यहाँ प्रेम का मार्ग कौन समझे यहाँ जैसे कडवी बात होती है कडवी सची जो बात होती है कडवी होती है, कठोर होती है कश्टकर दुख देती है ठीक वैसे ही है इसको कौन समझ सकता है कि वो मुझे कितनी पिड़ा दे रही है और क्या करें ला और करें कि इसको इस मार्ग पर चलते वे कितनी यापनाय जिलनी पड़ रही है कितने कश्ट जिलने पड़ रहे है और कितने जो है काने सुनने पड़ रहे है सब चीजे वो अपनी सखी से क्या कर रही है बता रही है कि इसलिए ये बहुत कठिन है बड़ी कष्टकारी है इस मार्ग पर चलना और क्या कर रही है कि कह रहे है कि इसे कहने में कोई लाव नहीं है मैं आपसे कह रही हूं मुझे कहने में कोई लाव नहीं है इसे कहने में कोई लाव नहीं है उल्टे बदनामी ही बदनामी मिलती है कह रही है कि दूसरों को इस प्रेम कठा को सुनाने से कोई लाव नहीं है पुकारन मतलब कहने में बताने में कोई लाव नहीं है बल्कि उल्टे क्या है? बदनामी होए इस कथा से उल्टे क्या होती है? बदनामी ही होती है बदनामे किया तरीत और कुछ नहीं मिलता और क्लिए जानते है جिया मेरो भली भी धी और उपाई सभे बिर्था है अब देखें, यह आप क्या करिए कि वह अच्छी तरह से जान रही है , जानत है जिय मेरी भली , वह just this कहती है कि में जो मेंहें हिर्दे ω ढहित στο कुझे कि मेरी हिर्द है यह भाद बहुत उच्छी तरीके नहीं मिल सकती, जानती है जीय मेरो भली विदी, आउरी उपाई सबहे भी रिथा है, अर्थात इससे मुक्ती पाने के लिए कोई भी उपाई नहीं है, ये मेरा हिर्दय अच्छी तरीके से जानता है, अगर कोई भी उपाई कर लूँ तो सब ब्यर्थे ही चला जाएगा, इस सभी उपाय क्या है ब्यर्थ है मुक्ति इससे नहीं मिल सकती इसलिए इसे मैं क्या कर रहे हूं चुप-चाप सह रहे हूं किसी से नहीं कह रहे हूं बाद समुझ मैं या अनों इसके लिए कुछ उपाई ही कर रहे, क्योंकि सारा उपाई क्या है ब्यर्थ है, कुछ नहीं कर सकते अब कह रहे हैं, बावरे हैंब रजिके सिगरे, बावरे हैं ब्रजिके सिगरे, मुही नाहक पूछते का नभी था है नहाक मने जूटे, करेा बावरे है ये ब्रच के सिग्रे, अब इतनी कश्ट मैं जेल रहे हूं और ये ब्रच के जो सग्रे मतलब सारे लोग, सब लोग, ये ब्रच के सब लोग एकदम बावरे हो गये हैं, पागल हो गये हैं. मुझसे जूठे ही पूछते रहते हैं कि तुम्हें कौन सा दुख है क्या पिड़ा है क्या कश्ठे है अजब कि ये सब जानते हैं फिर भी पूछते हैं नाहक मने जूठे पूछते हैं बार बार आ करके पूछते हैं और मुझे कश्ठ देते हैं और इसलिए इसको साहना बड़ी कठिन है यह साहन नहीं जाता मुझसे यह बार-बार उनका पूछना और मुझे कश्ट देना जब वो पूछते हैं तो इसे कश्ट होता है दुख होता है ऐसका इस नहीं हो तकिते हैं कि माल्च इस ताइब से कहते होंगे कि तुम्हें hero हुआ है कि और सुर्ध वीजा रही हो इस ताइब स्थे बिप्रलंब स्रिंगार है या बियोग सिंगार है ठीक है क्या बताएंगे इसमें रस कौन सा है स्रिंगार रस स्रिंगार रस का बियोग सिंगार ठीक है भासा कौन सी है तो ब्रज भासा है भासा इसमें कौन सी है ब्रज भासा है सैली कैसी है तो सैली इनकी जो है मुक्तक सैली कि मुक्तकसहली चंद सवया चंद है चंद कई सवया है और अलंकार देखें इसमें तो अलंकार अनुपरास है ठीक है, गुण इसमें जो है माधूरे गुण है, सब्द सकती, लचरा सब्द सकती का प्रयोग किया गया है, ठीक है, हाँ, एक बार और कविता हम पढ़ देते हैं, चारो लाइन, ठीक है, देखें, कविता आप कई बार पढ़के इसको जो है, एक दम कंठस्ट कर लिया करिए जैसे कई बार पढ़नेंगे तो तभी आप वहाँ पे संदरब लिख पाएंगे, नहीं तो नहीं लिख पाएंगे, आप अचानी नहीं पाएंगे कौन से चेप्टर से है, तो उसको थोड़ा कई बार पढ़ लिजिए, ठीके, आईए मेरे साथ एक बार पढ़ लिजिए, मारग प्रेम को को समुझे, हरी चंद यथा रत होत यथा है, अरी लाभ कचून पुकारन में, बद नम ही होन की सारी कथा है, जानत है जिया मेरो भले बिदी, आउरी उपाई सभे भी रिथा है, बावर है ब्रजे के सिगरे, मोहिनाह के पूछति काउन बिथा है, चलिए अगले पद की और बढ़ते हैं, तो दूसरा पद आ गया, अब दूसरे पद में देख लेते हैं, इसका परसंग क्या है? ठीके, संदर तो पहले वाला ही रहेगा कि प्रस्तूत, सोरी, प्रस्तूत पद्दांस हमारी हिंदी पाठे पूस्तक के प्रेम माधुरी सिर्शक से लिया गया है, जिसके रचैता भार्तेंदुजी है, या पूर्वत जिस परकार से हमने बताया था, वो ऐसे लिख सकते हैं लिखेंगे, तो प्रसंग हेटिंग लिखेंगे और लिखेंगे उसमें, प्रस्तूत सवया में नायका के द्वारा परदेश जा रहे अपने पती से जो है चतूराई पूरुवक, कहे गए कथन का वड़न है, इस सवया पद में नायका द्वारा, किसी एक नायका है, उसके जो पती है या नायक है वो परदेश जा रहा है तो जब वो परदेश जा रहा है तो नायका उससे चतुराई पुर्वग कुछ बात कहती है जो कुछ वो कहती है उसी का वर्डन यहां पर किया गया है तो प्रसंग में कैसे लिखेंगे प्रसंग इस परकार से लिखेंगे कि प अपने पती से चतुरुता पुर्वा कहे गए कथन का वाड़ान है ठीक है चलिए थोड़ा सा इस पद के बारे में थोड़ा सा साथ काट में कुछ अर्थ जान लेते हैं इसकी ब्याख्या उसके बाद पढ़ करके ब्याख्या सई से करते हैं ठीक है अब देखें कभी जो है इ उसके मनोभाव का चितरड किया जा रहा है उसके मन में क्या चल रहा है नाइका के ठीक है और वहाँ अपने पती के सामने उस मनोभाव को कैसे प्रकट कर रही है ठीक है तो नाइका अपने पती से कहती है कि आप जा रहे हैं तो आपको हम क्या कहें जाने के लिए कहें कि जाने से रोक दे या क्या कहें हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है आप ही बताइए बड़ी चतुराई पुर्व को कह रही है कि आप ही बताइए हमको तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि हम आपको का कहें इस समय ठीक है तो देखिए ओ पंक्ती में कैसे कह रही है कि रो कहीं जो तो अमंगली होई आव प्रेमों नसे जो कहे पिया जाईए नाइका कह रही है कि रो जब पती जा रहा है जाने के लिए तयार होता है तो पत्नी या नाइका जो है ओ कहती है कि रो कहीं जो तो अमंगली होई आव प्रेमों नसे जो कहे पिया जाईए जो कहे जाहून तो प्रभुता जो कहे जाहून तो प्रभुता आजो कछूना कहे तो सनेह नसाईए जो हर चंद कहे तुमरे बिनू जीहे ना तो यह क्यों पती आईए पती आईए मतलब विश्वास तासो पयान समय तुमहरे हम का कहे आप हमें समझाईए फिर से पंक्ति देखिए रो थोड़ा सा अर्थ समझ लेजिए अर्थ कह रहे हैं मतलब सब्दों के कुछ कठिन सब्दों के अर्थ देख लेजिए उसके बाद फिर एक बार पढ़ते हैं नसे मतलब क्या होता है यहां दिया है प्रेम नसे मतलब नस्ट होना ठीक है और बिन जीहें का मतलब होता है कि बिना जीवित रहें आपके मतलब आपके बिना जीवित रहें कैसे रहें तो बिन जीहें मने बिना जीवित रहें ठीक है और पतियाये का मतलब विश्वास पयान समय, पयान समय का मतलब होता है प्रस्थान के समय यानि जाने के समय ठीक है, तो एक बार और इस पत को पढ़ते हैं, फिर ब्याक्या करते हैं आप लोगों के सामने अब सब्द कुछ सुन लिए, सब्द के कुछ हर्थ जान लिए, तो अब देखिए रो कहीं जो तो आप नायक से कि अब आप जा रहे हैं अगर रो कहीं जो तो अमंगल हो रो कहीं जो तो यामंगल हो आउ प्रेमन से जो कहे पिये जाईए जो कहे जाहू न तो प्रभुता अजो कछू न कहे तो सनेह न साईए जो हर चंद कहे तुमरे बिनू जी है न तो यह क्यों पती आईए तासो पयान समय तुमरे हमका कहया पय हमें समझाईए अब यहां नायका जो है अपने पती से करिए जब वो पती परदेश की और जाने वाला है तो उसके सामने अपने मने भाव को अपने बिचारों को प्रकट कर रही है कैसे काती है कि यदि जाते समय मैं आपको अगर रोकती हूँ रोक ही जो तो अमंगल हो जाते समय यदि मैं आपको रोकती हूँ तो टोक लगेगा अमंगल होगा यात्रा अमंगल ये अमंगल का सुचक है यात्रा अमंगल हो जाएगी सुब नहीं रहेगा और यदि कह दूँ कि पिये जाएए प्रेम नसा है जो कहे पिये जाएए अगर मैं यह कह दूँ कि नहीं आप जाएए जहां जा रहे हों जाएए तब तो प्रेमे नसा जाएगा तब आपके विचार में ये साइद आ सकता है कि हमसे प्रेम ही नहीं करती हो तब ही तो जाने के लिए कर रही हो साइद ये आ जाए तो ये बात कह रही है कि प्रेम ही नश्ठ हो जाएगा अगर मैं ये कह दूँ कि आप जाए तब तो प्रेम ही नश्ठ हो जाएगा चैसमें आपको जाने की लिए करती हूं तो प्रेम ही नश्ठ हो जाएगा। आपको जाना नहीं है तो तब यह होगा कि अधिकार boxer जमा रही हो प्रभुता अपना प्रभुत्व अस्थापित कर रही हो तब यह आ जाएगा विचार यानि आप आदेश दे रही हो कि मत जाओ प्रभुता अधिकार दिखा रही हो अपना प्रभुतो जमा रही हो और क्या कर रही है नाइका कि यदि जो कछू ना कहे तो सनेह न साहिए अगर मैं कुछ न बोलूं अगर आप जा रहे हैं और कुछ मैं कहूं ही न चुप रहूं एकदम एकदम चुप रहूं कुछ न कहूं तब तो पती के प्रतिसने ही नश्ठ होगा तब यह होगा कि पती से तो इसे प्रेमी नहीं है इसलिए कुछ बोली नहीं रही बासमझ में आया अब क्या कहते हैं? अब करें कि तासो पयाने समय तुम्हे हम कहें अब इसलिए करें कि आईसी इस्थिति में आप जा रहे हैं तो हमें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि हम आप से क्या कहें? पूछें, कि जाने के लिए कहें, कि रोकें, कि न बोलें, कुछ समझ मैं नहीं आ रहा है इसलिए, तासो मने इसलिए, पयान समय मने जाने के समय, प्रस्थान के समय प्रस्थान के समय, तुम्हरे, यानि आपके प्रस्थान के समय हम आपसे क्या कहें हे पति हमको आप ही बताईए ठीक है आप ही हमको बता जीजिए हे प्रियतम आप ही मुझे बताईए कि आपके जाते समय प्रस्थान के समय मैं आपसे क्या कहूं मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है ठीक है अच्छा एक लाइन छूट गई है जो हरिश्चंद कहें तुमरे बिनू जी हैना तो क्यों पति आइए ये लाइन छूट गई थी इसका मतलब यह होगा कि यदि मैं यह कह दूं कि मैं आपके बिना नहीं जी सकती मैं नहीं रह सकती तो आपको इस पर कौन विश्वास कर सकता है इस पर कैसे विश्वास हो, कैसे भरुसा हो क्या आप इस बात पर विश्वास करेंगे नहीं तो इसलिए तासो पयान समय तुमरे हम का कहे आपो समझाए इसलिए आपके जाने के समय हम आपसे क्या कहें आप ही हमको बता दीजिए, आप ही समझा दीजिए कि आपके ये जाने का जो समय है, इस समय हम आप से क्या कहें तो ये नाई का जो है बड़ी चतुराई पुर्वक अपने पती से पूछ रही है क्योंकि वो नहीं चाहती है कि मैं कुछ ऐसा कहूं जिसका अर्थ ये जो है गलत निकाल ले, ठीके या गलत समझ ले इसलिए वो सीधे उनी से पूछ रही है कि आपके जाने के समय मैं क्या कहूं, ठीके इसमें भी आप बियोग स्रिंगार कर सकते हैं, ठीके इसमें क्या करेंगे, स्रिंगार रस बताएंगे यहां भी जाने का है, बियोग भी स्रिंगार होगा, ठीके लेकिन रस अगर आपसे पूछे तो स्रिंगार रस, स्रिंगार रस में बियोग स्रिंगार, ठीके भासा आप बताएंगे, ब्रज भासा, बिल्कुल ब्रज भासा है, मुक्तक है, सवया चंद है, ठीक है, अलंकार अनुपरास बता देंगे, गुड़ वही माधूरिय, सब्द सक्ति, लच्रा सब्द सक्ति बताएंगे, ठीक है, चली, एक बार और इस पद को हम पड़ देते हैं, देखिए, पद को आप कई बार पढ़ेंगे, जिससे एक लए बन जाएगी आपके मस्तिक में, और उस लए से एक टोन बन जाएगी, और उस टोन के माध्यम से ही आप इस कविता को पकड़ लेंगे, इन पदों को पकड़ ल लिया गया है और किसकी है ठीक है तो कई बार पढ़ने से एक टोन बन जाती है आपके माइंड में ठीक है और टोन के सारे ही आपका विता को बड़ी असानी से पहचान लेते हैं तो कई बार पढ़ने से होता है तो देखिए रोक गई और अर्थ अर्थ निकालने की जुरूरत नहीं होती है कई बार पढ़ेंगे अपने आप अर्थ आ जाएगा ठीक है अर्थ निकालने की जुरूरत नहीं होती है इसे कई बार पढ़ने की जुरूरत होती है धीरे धीरे आप पढ़िए आप इसको समझने की कुछिस करिए भावनों को कि ये क्या कहना जा रहा है रो कहीं जो तो अमंगली होई अव प्रेमन से जो कहे पिय जाईए जो कहे जाहून तो प्रभुता अजो कछुन न कहे तो सनेह न साईए जो हर चंद कहे तुमरे बिनू जी है ना तो यह क्यों पति आईए तास पयान समय तुमरे हम का कहया पे हमें समुझाईए ठीक है चलिए अगले पत की और बढ़ते हैं यह हमारा अगला पत है ठीक है अब इस पद के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं तो संदर्ब तो पाले जैसा ठीक है प्रसंग देख लेते हैं इसमें प्रसंग क्या है प्रसंग इसका क्या लिखेंगे लिखेंगे प्रसंग हेडिंग लगा लेंगे और संदर्ब भी लिखना है तो संदर्ब जो पहले लिख चुके हैं वही बार-बार संदर्ब आएगा ठीक है क्योंकि लेखक वही है कविता वही है ठीक है तो बार-बार वह बदलेगा नहीं ल नाइका की बिरह दसा का वर्ण है वो इतना प्रेम में इतना बिरह उठा रही है कि उस बिरह का वर्ण कैसे किया गया है इस पद में बताया गया है तो इसको प्रसंग में लिखेंगे कि प्रस्तुत पदांस में नाइका की बिरह दसा का वर्ण किया गया है प्रस्तुत पदांस में नाइका के बिरह दसा का वड़न किया गया है इसमें जो है बिरह में ब्याकुल एक नाइका अपने प्रेमी के प्रती अपनी भावनाओं को ब्यक्त करती है बिरह में ब्याकुल एक नाइका अपने प्रेमी के प्रती जो उसकी भावनाओं है उसी भावनाओं को ब्यक्त करती है और कैसे ब्यक्त कर रही अपनी भावनाओं को अब देखिए पद प्रती आईए आज लो जो न मिले तो कहां हम तो तुम्हरे सब भाती कहावई मेरो उराहनो है कछुनाही सब है फल यापने भाग को पावई जो हर चंद भई सो भई अब प्रान चले चाहता सो सुनावई प्यारे जू है जग की अहरीती प्यारे जू है जग की अहरीती बिदा के समय सब कंठी लगावई आज लो जो न मिले तो कहां हम तो तुम्हरे सब भाती कहावई मेरो उराहनों है कछुनाई सब फल यापने भाग को पावई अजो हर चंद भई सो भई अब प्रान चले चाहता सो सुनावई प्यारे जू है जग की अहरीती बिदा के समय सब कंठी लगावई तो अब देखिए नाईका अपने प्रेमी के प्रती बिरह में ब्याकुल होकर कि क्या कह रही है कह रही है कि आज तक तुमसे नहीं मिले आज लो जो न मिले करें कि आज ले जो हम तुमसे नहीं मिले तो कोई बात नहीं हम फिर भी सभी प्रकार से केवल तुम्हारे ही कहलाते हैं क्या करें आज लो जो न मिले तो कहां हम तो तुम्हरे सब भाती कहा वाई वो कह रही है कि आज ले जो हम तुमसे नहीं मिल पाई तो क्या हुआ हम तो सभी प्रकार से सभी तरह से आप ही कि कहाती हूँ ठीक है अब देखिए मेरो उराहनो है कछुनाही सबे फल या पने भाग को पावे करें मेरा आपको कोई उलाहना नहीं है मैं आपको कोई उलाहना नहीं दे रही हूँ अन्व मुझे कोई उलाहना देना है क्यों? क्योंकि यहाँ जो कुछ भी होता है जिसको जो कुछ भी मिलता है सब अपने अपने भाग का ही फल पाते है मेरे भाग में यही था तो यहीं मिला ठीक है? जैसा जिसके भाग में लिखा होता है वैसा है उसको भोगना पड़ता है अगर मेरे भाग में आपसे नमल मिलना लिखा था तो नहीं मिले, ठीक है, आप कहा रहे हैं, जो हरी चंद भाईस भाई, अब प्रान चले चाहेता सो सुनावाई, आप कहा रहे हैं कि इसमें कोई कुछ नहीं कर सकता है, लेकिन अगली पंक्ती में कहा रहे हैं कि जो भाईस भाई, अरिचन को छड़िए, जो हो गया सो हो गया, जो बीट गया सो बीट गया, जो दुख साना था सो वो सह लिया, अब उसको कहने से कोई फायदा नहीं है, तो जो बात बीट गई, उसे याद करके दुखी होने का कोई फाइदा नहीं अब मेरे प्राण चले चाहे तो से सुनावे अब मेरे प्राण जो है इस सरीर से तन से अब निकलने वाले हैं अर्थात मेरा अंतिम समय क्या है निकट आ गया है अब मरने का समय आ गया है ठीक है क्या हो गया है अब मेरा यहां से जाने का समय आ गया है अता मैं आपको सुनाते हुए कह रही हूँ ठीक है क्या कह रही हूँ कि प्यारे जू है जग की अहरीती कि प्यारे जू है जग की अहरीती बिदा के समय सब कंठ लगावे करे कि अब अंतिम बात हम जाने से पहले आपको सुना रही हूँ क्या कि संसार की यही रीती है यही नियम है क्या कि अंतिम बिदाई के समय सभी अपनों को जो है गले लगाते हैं तो इसलिए आप जीवन भर हमसे नहीं मिले तो कोई बात नहीं लेकिन अब मेरे जाने का समय निकटा गया है अब हमेशा के लिए मैं यहां से चली जाओंगी इसलिए आप हमसे अब क्या करिए आजाईए अनि अब मुझे गले लगा लीजिए ठीक है अब आ करके आप क्या कर लेते हैं गले लगा लेते हैं ठीक है चली तो इसमें भी आप भासा वही लिखेंगे ब्रज भासा सैली में क्या लिखेंगे मुक्तक सैली और रस में क्या लिखेंगे ब्योक सिंगार ठीके, गुण माधूर है, सब्द सक्ती, लचणा सब्द सक्ती है ठीके, तो एक बार और इस पद को हम पढ़ देते हैं ठीके, ताकि आपके दिमाग में एक टोन बन जाए और टोन बन जाएगी तो आपको कभीता क्या हो जाएगी कभी ता के पद आसानी से पाचान आ जाएंगे ठीक है तो देखिए एक बारा और हम पढ़ते हैं आजुलो जो न मिले तो कहां हम तो तुमरे सब भाति कहावई मेरो उराहनो है कचुनाही सब फलयापने भाग को पावई जो हर चंद भाई सो भाई अब प्रान चले चाहे तो से सुनावई प्यारे जू है जग की अहरीती की बीदा के समय सब कंठी लगावई तो ये एक टोन बन गई अब देखिए अन्तिम पद है हम लोगों के सानने चार ही पद इसमें दिये गए हैं ठीक है तो हाँ इसमें देखिए आप इसका प्रसंग संदर्ब तो ऐसे ही रहेगा संदर्ब नहीं आपको बदलना है क्योंकि लेखा का सोरी कभी और सिर्शक वई है क्यों पद बदल गए है तो हमारा प्रसंग बदलेगा ठीक है चलिए लंबी कलास हो गई है लेकिन धीरे धीरे है मुझे उमीद है कि आप लोग को पसंद आएगा मैं जल्दी में चाहा होता तो खतम कर दिया होता लेकिन मैं सोचा थोड़ा धीरे धीरे पड़ें ताकि आप लोग को देर तक इसमें हम जोड़े रखें ठीक है जिससे आसान हो जाए आप लोग आसानी से समझ सकें देखें चौथा पद है और अंतिम पद है प्रेमाधुरी का तो इसमें प्रसंग आप लोग कैसे लिखेंगे तो हेडिंग लगाएंगे प्रसंग प्रस्तुत सवया में जो गोपियां है उद्धो के ज्यान मार्ग की अपिछा जो हे भक्ति मार्ग की अधिक महत्व देती हैं तो इस पद में गोपियां उद्धो आकर के निर्गुड ब्रह्म का पाट पढ़ाते हैं, घ्यान मर्ग की बात बताते हैं, तो उस ग्यान मर्ग से छोड़ करके उसकी अपेच्छा में भक्ति मार्ग को ज्यादा महत्व देती हैं, कौन गोपियां? ठीक है? यानि गोपियां उद्धो के ज्यान मार्ग की या पेच्छा भक्ति मार्ग को अधिक मौत्व देती हैं, उसी का वड़न है इसमें, कैसे दे रही हैं? जो गोपियां है उद्धो से कह रही हैं, गोपियां किसे कह रही हैं? कृष्ण जी जो है उद्धो को भेचे थे गोपियों को ज्यान बिता सके तो उद्धव आकर के उनको ज्ञान मार्ग सिखाते हैं लेकिन उनके ज्ञान मार्ग को ठुकरा देती है ठीक है और अपने जो है भक्ति मार्ग शिरे क्रिष्न में विरा में ही वो अपने लेन रहती है ठीक है तो देखिए पदपर आते हैं, पदपर आते हैं, पद हम पढ़ते हैं, ब्यापक ब्रह्म से भेथले पूरन है, हम उन्न में पहिचानाती है, गोपिया कह रही है उद्धो से कि ब्यापक ब्रह्म है जो कहते हैं कि ब्रह्म चारोर ब्रह्म है क्रिश्ण थोरना है चारोर निराकार निर्गुड ब्रह्म है ठीक है तो वही चीज़ को बता रही है गोपिया कैसे बता रही है कि ब्यापक ब्रह्म सभेथल पूरन है हम हुप पहिचानती है पए बिनानंद लाल भी हाले शदा हरी चंद नग्यान ही ठानती है तुम उधो यह कहियो उनसो उधो से कहते हैं कि तुम उधो यह कहियो उनसो हम और कछू नहीं जानती है पिय प्यारे तियारे निहारे बिना आखिया दुखिया नहीं मानती है ब्यापक ब्रम्ह सभे थल पूरन है हम हूँ पहिचानती है पै बिनानंद लाल भी आले शदा हरी चंद नग्यान ही ठानती है तुम उधो यह कहियो उनसो हम और कछू नहीं जानती है पिय प्यारे तियारे नियारे बिना अखिया दुखिया नहीं मानती है अब यहां देखिए अब गोपिया जो है उधो से कह रही है क्या कह रही है कि हमें पता है हमें पता है कि जो ब्रम्ह है वो ब्यापक है पूरे बड़े अस्तर पर बिश्व के कड़कड में समाया हुआ है बसा हुआ है कड़कड में ब्याप्त है हम हुई इस बात को पाचानत है मतलब जानते हैं हमें भी यह पता है गोपिया कहते हैं कि हम सब भी इस बात को जानते हैं कि जो ब्रम्ह है वो बहुत बड़े अस्तर पर पूरे बिश्व में सम्पूर बिश्व में सम्पूर बिश्व के के से जानते हैं लेकिन एक बात है पयमने लेकिन एक बात लेकिन क्या किन्तु बिना नंदलाल भी हाल शदा हरी चंद नग्या नहीं ठानती है लेकिन कहती है कि किन्तु उन्हें नंदलाल के बिना कहती है कि किन्तु हमें गुपिया कहती है कि किन्तु हमें बिना नंदलाल का ब च्छोन भी अच्छा नहीं लगताक आगपी हरिश्चंद क्या रहा है कि वह ज्ञान मार्ग को महत्वाइब नहीं दे थैं। इसीली नहीं है कुछ लिए हम लोग ज्ञान मार्ग आपके बताएं वे ज्ञान मार्गों को कोई महत्वा नहीं दे रहे हैं, वो हमें कुछ समझे में नहीं आ रहा है वो अच्छा लगी नहीं रहा है उपास के हैं अब कहा है कि तुम ऊदो यह कहिए उनसों हम और कछू नहीं जानती है पास समझ में, यह क्या कर रही है, कि हे उद्रो तुम जा करके स्री क्रिश्म से कह देना कि वे उनकी भक्ती करने के अतरीक तुउ में उनको पाने के अने किसी भी मार्ग को वहाँ नहीं चाहती, नहीं जानती, ठीक है? तुम उदो यह कहियो उनसो हम और कछू नहीं जानती है अनि हे उदो स्रिक्रिश्ण से जाकर करके यह कह देना कि वो आपके अलावा और आपके भक्ती के अलावा आपको पाने के अलावा आपके सिवा उन्हें कोई मार्ग नहीं चाहिए दूसरा मार्ग नहीं यही भक्ती वाला ही मार्ग चाहिए आप ही वाला मार्ग चाहिए जो उनके पास है वही मार्ग चाहिए कोई अन्य मार्ग या दूसरे मार्ग से आपको पाना उनको अच्छा नहीं लगता पिय प्यारे तिहारे नियारे बिना आखिया दुखिया नहीं मानती है ये कह देना कि कृष्ण आपको देखे बिना उनकी आखे किस प्रकार किसी भी प्रकार से संतुष्ट नहीं होती जब तक वो आपको देखेंगी नहीं उनकी आखे संतुष्ट नहीं होगी और उनको मनाने से भी वो नहीं मानेगी वो कह रहे हैं गुपियां कि हम लोग मनाने की कोसिस कर रहे हैं इन आखों को तेकि यह आखे मानती ही नहीं है देखने की जिद कर रही है स्रीकृष्ण को ही देखने की जिद कर रही है और कुछ दिखाने पर ये मानी नहीं रही है और किसी चीज देखने की उसाईत ही नहीं है कुछ भी नहीं देखना चाहती है सिवाय स्री कृष्ण के उनकी जो दुखिया आके हैं क्यवला और क्यवल कृष्ण से मिलने की प्रतिप्छा में है ये आप जा करके बता देजिएगा कौन कह रही है तो गोपिया कह रही है ठीक है तो देखिए इसमें जो है इसकी भासा आपको पहले ही बता चुके हैं कि ब्रज भासा है मुक्तक छंद में है छंद इसका सवया है सवया छंद मुक्तक है अलंकार अनुप्रास लगाएंगे माधूरिय गुड है और लच्छा सब्द सक्ती का प्रियोग किया गया है ठीके, एक बार और हमें इस पद को पढ़ देते हैं ताकि एक टोन आपके दिमाग में बन जाए जिससे आप पद को आसानी से पाचान सके कि यह पद किस सिर्शक से आउतरित है और इसके रचाईता कौन है तो सुनेंगे ब्यापक ब्रम्ह सब्धल पूरण है हमहु पहचानती है पए बिनानंद लाल भी हाल शदा हरी चंद नग्यान ही ठानती है तुम यदो तुम उदो यह कहियो उन से हम और कच्छू नहीं जानती है पिये प्यारे तिहारे निहारे बिना अखिया दुखिया नहीं मानती है तो हमारा यहा अध्याय समाप्त होता है प्रेम माधुरी सिर्सक जिसके चार पद थे और चारों पद हम लोग इसी वीडियो में कम्प्लेट कर लिए हैं यहाँ वीडियो यदि आप लोगों को अच्छा लगा तो आप लोग लाइक शेयर ज्यादा से ज्यादा करेंगे और यदि चैनल पर आप लोग नए हैं तो आप लोग जो है इस चैनल को सस्क्राइब कर लिजी बेल आइकन दबा लिजी जिससे जैसे कोई वीडियो हम अप्लोड करें उसका नोटिफिकेशन आप लोग के पास पहुंच सके और नेक्स्ट वीडियो हमारा जो है भारतिन्दु जी का अगला जो पद है काब भी है यहुना छबी है साथ तो उस पर होगा और मिलते हम अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यबाद सुब संध्या और चैनल को आप लोग लाइक सस्क्राइब जरूर कर लीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करिएगा ताकि सभी लोगों के पास यह वीडियो पहुंच सके सभी लोग जो है इसका लाब उठा सके इसके टो है।